Hello friends, मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube technology channel Mr Bot. Friends, आज के इस video में Windows 10 की कुछ ऐसी कमांड्स जो है आप सभी के साथ शेयर कर रहा हूं जो कि आपकी डेली लाइफ में काफ़ी ज़्यादा काम आएगी। तो इसके लिए फ्रेंड्स मैं अपने केस में टर्मिनल का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अगर आपको इसमें इस्तेमाल करना है तो आप सिंपली विंडोज़ आर दबाइए और सी एम डी लिख दीजिए, तो आपके सामने जो है कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा और इसके अंदर जो है आप कमांड्स को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। इसके अंदर मैं जो भी कमांड्स को एग्जीक्यूट करके आपको दिखाऊंगा, ये सारी कमांड्स को जो है आप रन के अंदर भी एग्जीक्यूट कर सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसी कमांड्स है जो सिर्फ रन के अंदर एग्जीक्यूट होंगी और इसके अंदर एग्जीक्यूट नहीं होगी। तो ऐसी कमांड्स को मैं आपको रन के अंदर ही एग्जीक्यूट करके दिखाऊंगा। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट कमांड को। अगर आपको ऑन स्क्रीन कीबोर्ड की ज़रूरत है अपने कंप्यूटर में तो ओ एस के लिख दीजिए, तो आपके सामने जो है एक वर्चुअल कीबोर्ड आ जाएगा। और अगर आपके सिस्टम के कीबोर्ड्स के कुछ कीज़ वगैरह काम नहीं कर रही है तब ऐसे केस में आप यहाँ से इनपुट दे सकते हैं और अपना काम जो है कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा टूल है, इस टूल की हेल्प से जो है आप सभी इनपुट दे सकते हैं ऐसे केस में जब आपके कीबोर्ड की कोई कीज़ जो है वर्क नहीं कर रही है। ख़ास तौर पर आज के डेट में ऑनलाइन क्लासेस चलती हैं तो ये टूल जो है आप सभी के काफ़ी ज़्यादा काम आ सकता है। तो हम नेक्स्ट कमांड को देखते हैं फ्रेंड्स। अगर आपको टास्क मैनेजर ओपन करना है तो आपको यहाँ पे लिखना होगा टास्क एम जी आर, तो टास्क मैनेजर जो है आपके कंप्यूटर का ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप किसी भी टास्क को देख सकते हैं, किल कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप जो है चेक कर सकते हैं। तो इस कमांड को, ये जितनी भी कमांड्स है सारी की सारी कमांड्स आप रन के अंदर भी एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट कमांड को देखते हैं फ्रेंड, जो कि रन के अंदर ही एग्जीक्यूट होगी। आपको अगर अपने सिस्टम में मैथ इनपुट पैनल को ओपन करना है तो यहाँ पे आप लिखिए M I P math input panel और इसको ओके कर दीजिए। तो देखिए आपके सामने जो है मैथ इनपुट पैनल जो है ओपन हो जाएगा। तो इसकी हेल्प से जो है आप यहाँ पे अपनी मैथ्स की कोई भी क्वेरी कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे वन लिखा, अब मैं यहाँ पे टू करूँगा तो ऊपर टू आ जाएगा लिखा हुआ, ठीक है। तो इस तरीके अगर मैथ्स का कोई भी आप इनपुट देना चाहते हैं, चेक करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इसको चलिए मैं क्लोज़ कर देता हूँ। अब नेक्स्ट कमांड को देखते हैं। अगर आपको अपने कंप्यूटर से, लैपटॉप से, ब्लूटूथ की हेल्प से अगर आपको कोई भी फाइल ट्रांसफ़र वगैरह करनी है तो ऐसे में आपको यहाँ पे कमांड लिखनी है एफ एस और यहाँ पे लिखना है क्वाइट Q U I R T, ठीक है, और आपको यहाँ पे एग्जीक्यूट कर देना है। तो देखिए यहाँ पे ब्लूटूथ फाइल ट्रांसफ़र जो है ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप फाइल को सेंड भी कर सकते हैं, रिसीव भी कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत अच्छी कमांड है। अगर आप ब्लूटूथ से कोई भी डेटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, लेना चाहते हैं, तो ये जो टूल है आप सभी के लिए काम आने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट कमांड को देखते हैं। अगर आप अपने कंप्यूटर में माई कंप्यूटर को ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पे लिखिए एक्सप्लोरर, ठीक है। यहाँ पे जैसे आप एक्सप्लोर लिखेंगे तो फ्रेंड्स देखिए आपके सामने जो है माई कंप्यूटर जो है ओपन हो जाएगा, दिस पीसी, ठीक है। तो अगर आप माई कंप्यूटर को ओपन करना चाहते हैं तो इस कमांड की हेल्प से आप अपने माई कंप्यूटर को ओपन कर सकते हैं।
अगर आप सभी को फोल्डर ऑप्शंस को ओपन करना है तो उसके लिए भी कमांड है। यहाँ पे आप लिखिए control dot E X E space, आगे आप लिखिए फोल्डर्स। जैसे आप फोल्डर्स को लिख के एग्जीक्यूट करते हैं तो देखिए आपके सामने फाइल एक्सप्लोर के जितने भी ऑप्शंस हैं आपके सामने आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से जो है अपने फाइल के एक्सप्लोर को जो है ओपन कर सकते हैं। इसके अंदर बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप एक बार इसको देख लीजिए और इसको इस्तेमाल जो है आप कर सकते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट कमांड को देखते हैं फ्रेंड्स। अगर आपको अपने कंप्यूटर में रिसेंट फाइल्स को देखना है कि कौन-कौन सी थी तो आप सिंपली विंडोज़ आर दबाइए रन और यहाँ पे लिख दीजिए रिसेंट। जैसे आप यहाँ पे रिसेंट लिखेंगे तो रिसेंट फाइल्स जो है आपके कंप्यूटर में शो हो जाएगी। आपने जो जो फाइल्स वगैरह शो करी थी वो ये लास्ट टाइम यानी ओपन करी थी वो सारी डिटेल्स जो है आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। अगर आप डाउनलोड फोल्डर्स में डायरेक्ट जाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप लिखिए डाउनलोड्स और एंटर कीजिए तो आप डाउनलोड्स फोल्डर्स के अंदर आप आ जाएंगे। तो इसी तरीके से मैं आपको माई कंप्यूटर खोल के दिखाता हूँ। यहाँ पे जितने भी फोल्डर्स हैं सेम नाम को आप रन के अंदर एग्जीक्यूट कर दीजिए, आप इन फोल्डर्स के अंदर डायरेक्टली एक्सेस कर पाएंगे। तो ये कमांड्स जो है बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी क्योंकि हमें मैक्सिमम इन फोल्डर्स के अंदर जो है एक्सेस देखना पड़ता है, बार बार जाके देखना पड़ता है। तो उसके लिए आप माई कंप्यूटर का ना इस्तेमाल करके सीधा रन में जाके इन फोल्डर्स का नाम देके जो है इनको ओपन कर सकते हैं। अगर आप सभी माउस सेटिंग को ओपन करना चाहते हैं तो इसके लिए आप यहाँ पे लिखिए main dot C P L और एग्जीक्यूट कर दीजिए। तो देखिए आपके सामने माउस प्रॉपर्टीज़ आ जाएगी। आपके माउस की जो भी सेटिंग्स है आप यहाँ से अपने माउस की सेटिंग्स को चेंज कर सकते हैं, ठीक है, काम आएगी। अगर मेन सी पी एल वर्क नहीं कर रही है तो आप यहाँ पे लिखिए कंट्रोल स्पेस माउस। ऐसे मैक्सिमम केस में ये दोनों कमांड ही वर्क करती है और किसी किसी केस में ये कमांड में से कोई एक कमांड जो है वर्क नहीं कर पाती है। तो इसलिए मैंने आपको दोनों कमांड बता दी है, मेन सी पी एल और कंट्रोल माउस दोनों ही कमांड्स जो है माउस की प्रॉपर्टीज़, माउस की सेटिंग्स को जो है ओपन करती है। अगर आप सभी देखना चाहते हैं कि आप जिस विंडोज़ पे वर्क कर रहे हैं और उसका वर्जन कौन सा है तो सिंपली यहाँ पे आप लिखिए विन वर, ठीक है, यानी विंडोज़ वर्जन। जैसे आप इसे एग्जीक्यूट करेंगे तो देखिए आपके सिस्टम में अबाउट विंडोज़ ओपन हो जाएगा और यहाँ पे शो हो जाएगा कि आपका Windows 10 का या जो भी विंडो आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसका वर्जन कौन सा है। तो विंडोज़ वर्जन देखने के लिए आप सभी इस कमांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। कंट्रोल पैनल अगर आप ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पे लिखिए आप कंट्रोल और इसको एग्जीक्यूट कर दीजिए तो आपके कंप्यूटर का कंट्रोल पैनल जो है यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो कंट्रोल पैनल ओपन करने के लिए सीधा कंट्रोल लिखिए, आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। सेटिंग्स में जाके सीधा यहाँ से कंट्रोल एग्जीक्यूट कीजिए, सीधा आप जो है कंट्रोल पैनल में जंप कर जाएंगे। अगर आप किसी आईएसओ को बर्न करना चाहते हैं तो इसके लिए आप यहाँ पे लिखिए आईएसओ बर्न जैसे मैं यहाँ पे आईएसओ बर्न करूँगा तो एक ब्लैंक डीवीडी मेरे डीवीडी के अंदर होनी चाहिए, तो ये बर्निंग टूल जो है यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ठीक है, इसे आप आईएसओ बर्न जो है कर सकते हैं। आईएसओ बर्न करने के लिए बहुत अच्छी टेक्निक है, आप इसका इस्तेमाल जो है कर सकते हैं। अगर आप सभी अपने कंप्यूटर में प्रोग्राम्स देखना चाहते हैं कौन कौन से इंस्टॉल है या उसको अनइंस्टॉल करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप कमांड लिखिए appwiz dot C P L और इसको एग्जीक्यूट कर दीजिए। जैसे आप इसको एग्जीक्यूट कर देंगे तो देखिए आपके सिस्टम में जितने भी आपने यहाँ पे कमांड्स को यानी जितने भी सॉफ्टवेयर्स को यहाँ पे इंस्टॉल किया हुआ है उनकी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। यहाँ से आप किसी भी सॉफ्टवेयर को अनइंस्टॉल कर सकते हैं या तो आप चेक कर सकते हैं कि कौन-कौन से सॉफ्टवेयर जो है आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल है। तो ये भी एक बहुत अच्छी कमांड्स है। अब आगे की कुछ कमांड्स जो है फ्रेंड्स वो रन के अंदर वर्क करेगी। तो यहाँ पे जैसे अगर मैं रन में जाता हूँ और यहाँ पे मैं डबल कोटेशन मार्क के अंदर यहाँ पे बैक फॉर यानी बैक स्लैश यहाँ पे लगाता हूँ और इसको मैं जैसे ही एग्जीक्यूट करूँगा तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपकी सी ड्राइव जो है विंडोज़ जिसके अंदर इंस्टॉल है वो यहाँ से ओपन हो जाएगी। यहाँ से जो है आप डायरेक्टली ओपन करके अपने सी ड्राइव के अंदर एक्सेस पा सकते हैं। और अगर आप रन के अंदर डबल कोटेशन मार्क के अंदर यहाँ पे सिंपली एक डॉट या कोमा जो भी बोलते हैं इसको, ठीक है, जैसे आप यहाँ पे डॉट लगाएंगे, फुल स्टॉप लगाएंगे और जैसे ओपन करेंगे तो आपका यूज़र नेम जो है जिस यूज़र से आप लॉगिन हैं उन वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप उसको उसका डेस्कटॉप, वहाँ उसके सारे फोल्डर्स जो भी उसकी वर्किंग डायरेक्टरी है सब चीज़ जो है आप यहाँ से जो है चेक कर सकते हैं। तो ये कमांड जो है फ्रेंड्स आप सभी के बहुत ज़्यादा काम आने वाली है, इसलिए इस कमांड्स को अपनी फिंगर टिप्स पे रखिएगा। अगर आप सभी अपने यूज़र्स का फोल्डर ओपन करना चाहते हैं तो सिंपली रन में जाइए, डबल कोटेशन मार्क दीजिए और इसके अंदर आपको टू टाइम डॉट लिखना है, यानी टू टाइम आपको यहाँ पे कोमा लगाना है और एंटर कर देना है। सॉरी कोमा कह रहा हूँ, डबल डॉट देना है और एंटर कर देना है फुल स्टॉप देके। तो देखिए आपके सिस्टम में यूज़र्स की लिस्ट जो है यहाँ पे आ जाएगी। मेरे कंप्यूटर में खाली अभी एक ही यूज़र बना हुआ है, ठीक है। आपके कंप्यूटर में जितने भी यूज़र्स होंगे आप उसको यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। उसके ऊपर क्लिक करके उसने क्या-क्या काम कर रखा है, जो जो डिटेल्स उसने अपना डेटा सेव किया हुआ है वो सारी डिटेल्स जो है आप सभी यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आप सभी को वीडियो जो है जरूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। मैं मिलता हूँ फ्रेंड्स आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।